तो finally S20 fe 5g के लिए एक नया सॉफ्टवेयर अपडेट सैमसंग ने रोल आउट कर दिया है। तो कितने साइज़ का अपडेट फाइल, क्या कुछ इम्प्रूवमेंट्स किया गया है, क्या कुछ नए features को ऐड किया गया है, सब कुछ मैं डिटेल में आज के इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 90 लाइक, 90 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करें अपडेट फाइल की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 264.44 MB का अपडेट है, October 2022 का सिक्योरिटी पैच है, जो कि पिछले अपडेट में सैमसंग ने अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच रोल आउट कर दिया था। इस अपडेट में बताया गया है कि ओवरऑल डिवाइस की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है और डिवाइस की सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया गया है, बग्स को फिक्स किया गया है, कुछ features को ऐड किया गया है और डिवाइस की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है। लेकिन इस अपडेट में सैमसंग ने 5G को इनेबल कर दिया है। यहाँ पर जब आप अपडेट कर लेते हैं तो अगर आप उन सिटीज़ में हैं जहाँ 5G के सर्विसेज अवेलेबल हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5G show कर रहा है दोस्तों। तो 5G का सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट कर दिया सैमसंग ने s20 fe 5g के लिए। इससे पहले अगर आप चेक करते थे तो यहाँ पर शो करता था your device manufacture is yet to release software update, लेकिन इस अपडेट के बाद 5G enable हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पीड 406.14 MB का स्पीड आ रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं एयरटेल और डिवाइस का मॉडल नंबर। तो फाइनली सैमसंग ने 5G का जो सॉफ्टवेयर अपडेट है वो रोल आउट कर दिया है samsung S20 fe 5g में। तो अगर आप उन सिटीज़ में रहते हैं जहां पर 5G के सर्विसेज अवेलेबल हैं तो आप इस सॉफ्टवेयर अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद 5G के सर्विसेज यूज कर सकते हैं। तो यही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।